नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। सबसे पहले चर्चा फ़िलिस्तीन की। फ़िलिस्तीन के वेस्ट बैंक के अहम शहर जेनिन पर हमला बोला इज़राइल ने। बहुत ही घातक हमला, जिस तरह की तस्वीरें हैं वे दिल दहला रही हैं। आखिर क्या घट रहा है फ़िलिस्तीन की इस नगरी में और पूरे फ़िलिस्तीन में इज़राइल फिर क्यों हमलावर हुआ है? इसके साथ ही हम चर्चा करेंगे फ्रांस की। फ्रांस में 27 जून से जो हिंसा का दौर चल रहा है वह थमने का नाम नहीं ले रहा। दिक्कत यह है कि एक 17 साल के नौजवान की हत्या के बाद जिस तरह से माइग्रेंट्स और प्रवासी फ्रांस के लोगों में जो गुस्सा फूटा है, उसका हल ढूंढने के बजाय बहुत से लोग खास तौर से भारत में इसे इस्लामोफोबिक नज़र से देख रहे हैं, यानी मुसलमानों के प्रति नफरत से देखा जा रहा है, जबकि यह मुद्दा है नस्ल का, यह मुद्दा है आर्थिक विभेद का। इन दोनों अहम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, सबसे पहले हम बात करेंगे फ़िलिस्तीन के बारे में। जो खबरें और वीडियोस हमारे सामने आ रहे हैं वे बता रहे हैं कि फ़िलिस्तीन के वेस्ट बैंक में जो शहर है जेनिन, वहां पर हमला बोला है इज़राइल ने। बड़ा भीषण हमला है, नौ लोग मारे गए हैं, सौ से अधिक लोग घायल बताए जा रहे हैं। शहर के चारों तरफ और शहर के भीतर से भी गुबार उठ रहे हैं, यानी हमला चल रहा है। ये हमला अचानक क्यों बोला और क्या इसके पीछे कुछ और आ, कहानी है?
देखिए, इस हमले के बारे में बात करने के पहले जेनिन शहर के बारे में कुछ बात करना चाहते हैं। हम कह रहे हैं जेनिन शहर है, बट वो अगर इलाका देखें तो 250 मीटर बाई 250 मीटर स्क्वायर है। मतलब जैसे हमारा साकेत है, उसके जिस ब्लॉक में मैं रहता हूँ डी थ्री ब्लॉक, उसका साइज का है।
बीस हजार लोग।
बीस हज़ार लोग रहते हैं उस पर, क्योंकि रिफ्यूजी कैंप है तो काफ़ी वहाँ क्या कहेंगे डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन काफ़ी हाई है, इसीलिए बीस हज़ार लोग वहाँ रहते हैं। पर है एक छोटा सा इलाका, तो उसको शहर का दर्ज दर्ज दर्जा देना सही है या नहीं अलग बात है, पर सभी उसको शहर कह रहे हैं तो हम भी इसको शहर कहते हैं।
जी।
अगर इसकी इतिहास देखें तो जेनिन में वहाँ पर इस्लामिक जिहाद और हमास की प्रभाव रही है और एक पुराना रेजिस्टेंस वहाँ पर रही है इसराइल की ऑक्यूपेशन की वेस्ट बैंक की, बहुत पुराना है। और जेनिन में ख़ास तौर से काफ़ी मिलिटेंट मूवमेंट हुआ था, सब मिलके किया था, तब पीएलओ भी उसमें शामिल था। जब 2002-3 की जो 2000 से 2005 तक सेकंड इंतफादा जिसको कहा जाता है, दूसरी इंतफादा जो कहा जाता है, उसमें जेनिन की शिरकत बहुत था और इसके बाद अभी तक वहाँ पर जेनिन के रेजिस्टेंस को इजरायली फोर्सेस ने ख़त्म नहीं कर पाए।
दूसरा, जी, दूसरी बगावत।
लगातार वो सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस के रूप में रहता है और अभी भी रेजिस्टेंस है। थोड़े दिन पहले वहाँ पर अटैक जो हुआ था जेनिन में, उसमें एक आर्म्ड पर्सनल कैरियर जो कहते वो आया था इसराइल का, उसको भी उन्होंने उड़ा दिया था, पहली बार हुआ।
इज़राइल का,
और इसके बाद उसको निकालने में, लोगों को निकालने में और उसको उस आर्म पर्सनल कैरियर को निकालने में उसको पाँच छः घंटा लगा था। इस बार उसका बदला लिया जा रहा है। दो हफ्ते बाद जो अटैक है, साफ है कि उसकी बदला लिया जा रहा है और इसीलिए जिस तैयारी से अटैक हुआ है उसमें आप देख ही रहे हैं कि आर्म पर्सनल कैरियर है, हवाई हवाई हमले भी हो रहे हैं, ड्रोन्स की हमले हो रहे हैं और उनकी जनीन के अंदर शहर जो है उस शहरों शहर की जो कहेंगे सड़क को खोद रहे हैं बुलडोज़र से।
जी जी, हवाई से लेके जमीन सब तरफ पूरी सड़क खोद रहे हैं बुलडोजर से। जी
तो ये तस्वीर साफ दिखा रहा है कि जनीन की ये बस्ती, मैं इसको बस्ती कहना पसंद करूँगा, इस बस्ती को पूरी तरह से वो अपने कब्ज़े में लाना चाहते हैं।
जी,
इस पे सेटलर्स आके यहाँ पर अटैक्स जनीन में किए हैं कई बार, तो वो चीज़ अब जो है उनकी ये समझ आई है कि जनीन की इस रेजिस्टेंस को हमें एकदम ख़त्म करना है, क्योंकि इजरायली आर्म्ड फोर्सेस की इज्जत चली जाती है जब इतनी छोटी सी जगह में उनकी पर्सनल कैरियर को घायल किया जा सक किया जा सकता है।
हमला बोला जाता है। जी
तो लगता है उनकी जो एक क्या कहेंगे एक दबाव है आम जनता पे वहाँ पे कि हम आर्म्ड हैं, आप आर्म नहीं हो, वो डर टूटने का संभावना रहता है।
जी
अगर डर टूटता है तो फ़िलिस्तीन की मानचित्र जिस तरह से बदला है उस चर्चा कर सकते हैं।
जी, उससे पहले मैं खाली एक जिक्र करना चाहूंगी कि यहाँ पर फ्रीडम थिएटर का भारत से बहुत पुराना लंबा रिश्ता रहा है और जो बुलडोज़र है वो बुलडोज़र ठीक उसके सामने की सड़क को खोदता हुआ ये जो फोटो है इसमें भी दिखाई दे रहा है। इसे लेकर बहुत मार्मिक लोग आर्टिकल्स लिख रहे हैं, अपने खुद जो भोग रहे हैं वहाँ पर उसके बारे में भी उन्होंने लिखा है। ये जो फ्रीडम थिएटर है इसका जो भारत से रिश्ता और इस पर इस तरह से बुलडोज़र चलना,
देखिए, फ्रीडम थिएटर बहुत पुराना है, एक सेकुलर थिएटर ग्रुप था, अभी भी है। वो ऐसे चीज़ों पे थिएटर करते हैं, शायद इस्लामिक जिहाद को भी वो पसंद नहीं है, तो फिर भी उन्होंने अपना काम जारी रखा है और वो रिफ्यूजी बच्चों को लेके ये थिएटर चलाते हैं। और जैसे हमारे यहाँ जननाट्य मंच है, वो वहाँ गए थे, अरिजीत जो ग्राफिक आर्टिस्ट है वहाँ गए थे, म्यूरल भी है इसी इसी फ्रीडम थिएटर में उसका म्यूरल भी है।
उनका उनका वहाँ म्यूरल भी है। जी
तो एक समझ, और वो भी फ्रीडम थिएटर भी भारतवर्ष का अपना नाटक के लिए वो आए थे और ये सब उन्होंने दिखाया था।
जी।
पर सवाल ये है कि ये एक ऐसा अटैक है जो किसी को बख्शता नहीं है, जो भी जेनिन में है इसका इस वक्त शिकार है।
सबके सब निशाने पे होंगे।
और वो इसीलिए है कि उनको लगता है आज की जो नेतन्याहू की जो सरकार है और जो उग्र राइट विंग फोर्सेस है, ये ये इस तरह के हर चीज़ में वो कहते हैं कि ये हम चलने नहीं देंगे और इसको कुचल देना चाहिए, कोई रेजिस्टेंस हमारे सामने होना नहीं चाहिए। तो सेकंड इंतफादा के बाद और एक इंतफादा का शुरुआत मुझे लगता है इस तरह के एक्शन से होने की संभावना होता है।
जी। और इसी क्रम में मुझे लगता है कि वो नक्शा भी बहुत अहम है, जिससे ये पता चलता है कि फ़िलिस्तीन पर जो इज़राइल का हमला हुआ उसने किस तरह से फ़िलिस्तीन के जो मैप है, जो उसके नक्शा, उसका जो इलाका है, उसको लगातार कम किया। यहाँ से दर्शक देख सकते हैं, हमने शुरुआत की है 1947 से और 2022 में फ़िलिस्तीन को किस तरह से इज़राइल ने चारों तरफ से समेट लिया है। हमले अभी भी चल रहे हैं और नेतन्याहू, आपने जिक्र किया, इस हमले के बाद कह रहे हैं कि हमें और उग्र हमला करना है।
देखिए, ये मैप जो दर्शाता है सिर्फ इलाका कम नहीं हुआ है, ये तो एक पक्ष है ही, पर सैंसठ के बाद जब उन्होंने वेस्ट बैंक का एक बहुत बड़ा हिस्सा कैप्चर कर लिया था, इसके बाद जो हुआ है कि ये वेस्ट बैंक का गाज़ा की पट्टी तो अलग है, बहुत पहले से वो अलग हो गया है, देख ही सकते हैं 49 के बाद से गाज़ा की पट्टी अलग हो गया है, जबकि यूएन प्लान में उसके जो जुड़वा हिस्सा था,
जी। यहाँ पर, हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि वो पूरा एक बेल्ट थी।
एक बेल्ट था। तो ये जो है वेस्ट बैंक को भी, जो वेस्ट बैंक यहाँ दिख रहा है, इस तरह से आप देख सकते हैं टुकड़े टुकड़े कर दिए गए हैं और इसके बीच में उनकी सड़क जाती है जिसमें फ़िलिस्तीनियों को चलने का अधिकार नहीं है। उनको क्रॉस करने के लिए गेट है, बैरियर्स है, जिसमें वहाँ इजरायली पुलिस मिलिट्री रहती है, उसको परमिशन लेके है एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं। तो इसीलिए इसका कंटिगुअस एरिया, जो एक इलाके का कंटिग्यूटी ना रहे, अगर लगवा इलाका ना हो तो उसको कंट्रोल करना आसान होता है। और इन जगहों पे जूइश सेटलमेंट बैठाए गए हैं ताकि इस इलाके के अस्तित्व भी ख़त्म कर देंगे।
हम्म।
इनका उद्देश्य साफ है कि फ़िलिस्तीनी यहाँ से चले जाए, ये हमारी जगह है, अगर रहना है तो सर झुका के रहे, नहीं तो यहाँ से चले जाए। उनका उद्देश्य यही है कि ये चले जाए और कहीं जाए, जॉर्डन में चले जाए, यहाँ जॉर्डन है और कहीं चले जाए। ये इरादे से ये पूरी पॉलिसी इनकी जो है बन रही है, बनी हुई है। और इस वक्त जो राइट विंग फोर्सेस इस वक्त नेतन्याहू की सरकार में है, उनका तो साफ कहना है कि हमारा मुल्क है, इसमें कोई फ़िलिस्तीनी रहने का अधिकार नहीं।
जी, आप बेन की बात कर रहे हैं। जी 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 जी
बेन गवीर है और भी ऐसे फोर्सेस हैं, अकेला सिर्फ वो नहीं है, और भी फोर्सेस हैं।
उनका ये कहना है कि ये सबको हमें निष्कासित करना पड़ेगा।
जी।
उसका पुराना पॉलिसी मैं उतना दूर में पीछे नहीं जा रहा हूँ।
जी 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 जी। एक अहम बात आपने जो कही, और मुझे लगता है दर्शक भी जिस तरह से खबरें देख रहे हैं, वो सारी खबरें इस समय चल रही हैं जेनिन के इर्द गिर्द, जिसे आप बस्ती कह सकते हैं, जिसे आप नगरी कह सकते हैं, लेकिन यह जेनिन अगर सब, तमाम नक्शे जो हमारे सामने हैं उसमें एक प्रतिरोध की नगरी के तौर पर है, और ऐसा लगता है अभी देखते हुए, जिसका इशारा आपने किया, तीसरी बगावत शुरू हो सकती है यहाँ से।
हाँ, और एक इंतफादा का शुरुआत होने का संभावना रखता है, पर जेनिन एक रेजिस्टेंस का प्रतीक है और ख़ास तौर से आज के तारीख पे लगातार इन पे हमले हुए हैं, जिसको कहते हैं सेटलर कम्युनिटीज़ है। देख सकते हैं अगर आप पूरे वेस्ट बैंक को देखें तो पहले यूएन का तस्वीर देखें जो 47 में उनका यूएन प्लान था, धीरे धीरे सिर्फ कम ही नहीं होता गया इलाका, पर इस वक्त आते होते पूरा इलाकों को टुकड़े टुकड़े में डिवीजन कर दिया गया है।
जी।
और अगर यहाँ से कोई आना चाहता है, मान लीजिए यहाँ से यहाँ आना चाहता है, तो उसको ऐसे इलाके से जाना पड़ता जिसपे गेट्स हैं, वहाँ पर संतरी है, पुलिस है, मिलिट्री है, उनको परमिशन लेके ही वो एक दूसरे इलाके में जा सकता है। मतलब लगवा इलाकों को एकदम तोड़ दिया गया है। इसको टुकड़े टुकड़े इसीलिए किया गया है ताकि उसको कंट्रोल कर पाए। और इन सब जो टुकड़ों के बीच में जो है इजरायली सेटलमेंट्स है, जूइश सेटलमेंट्स है, और वो इस तरह से बनाए गए हैं ताकि पूरे फ़िलिस्तीनी इलाकों को घेर लें।
जी।
और घेर लेने का मकसद यही है कि हमारे पूरी तरह हमारे कब्जे में रहेंगे, नियंत्रण में रहेंगे, और इनको धीरे धीरे इनको ज़मीन ज़मीन से मुक्त करके इसको हम बाहर भेज देंगे।
नियंत्रण में रहेंगे, बाहर भेज देंगे।
जिसलिए बेन गवीर और ये जितने नेतन्याहू की सरकार है, ख़ास तौर से ऐसे फोर्सेस इस इस सरकार में है जिनका पहले से आम कहना ये है कि हम इनको बहिष्कार कर देंगे, भगा देंगे, पैलेस्टाइन की नामो निशान नहीं होगा, ये सिर्फ जूइश स्टेट इसराइल के नाम से ही पूरा इलाका हमारा होगा, ये इनका कहना है।
नेतन्याहू की जो सरकार के साथ में है। जी।
और ये करने के लिए इस वक्त वो आमादा है।
आमादा है, और इसी क्रम में वो हमले भी कर रहे हैं। प्रबीर, अब हम चलेंगे फ्रांस की तरफ। फ्रांस का नक्शा दर्शकों के सामने है। बड़े पैमाने पर हिंसा का दौर है वहां पर। जो हिंसा है बहुत विचलित करने वाली हिंसा है, बहुत लोगों में आक्रोश है। वहां पर पुलिस भी दो दो लेटर लिखती है सरकार को और कहती है कि हमें और ज्यादा पावर चाहिए। एक बहुत जरूरी बात जिस पर मैं आपके साथ चर्चा करना चाहती हूं, क्योंकि भारत में तमाम लोग इस हिंसा को भारत की तरह हिंदू मुसलमान तो नहीं, लेकिन मुसलमानों द्वारा की जा रही हिंसा फ्रांस के लोगों के खिलाफ दिखा रहे हैं। इस्लामोफोबिक नजरिए से देखा सुना जा रहा है। ये जो हिंसा है इसका रूट क्या है, इसकी वजह क्या है? क्योंकि बड़े पैमाने पर प्रॉपर्टी को निशाने पे लिया गया है, लोगों में गुस्सा बहुत है। कैसे देखा जाए इसको? इस्लामोफोबिक नजर एक है और दूसरी नजर क्या होनी चाहिए?
देखिए, पहले तो शुरू होता है एक अल्जीरिया मोरक्को आपने जो कहा, उसकी एक मिश्रित पेरेंटेज का एक सत्रह साल का युवक का हत्या से, जो पॉइंट ब्लैंक रेंज में वो एक गाड़ी में था, उसको रोकने के लिए कहा गया, उसकी स्पीड काफ़ी स्लो थी, तब उसको गोली मार के हत्या कर हत्या कर दी गई थी। पुलिस ऑफिसर ने, एक पुलिस ऑफिसर ने किया था, नाहेल की।
नाहेल की, जी।
तो उस वक्त बहुत बड़े पैमाने पे कहा गया था कि हम इस पे कदम उठाएंगे, जांच किया है, उसको हमने अभी हिरासत में लिया है पुलिस ऑफिसर को। वीडियोस देख के साफ है कि ये गोली नहीं चलना चाहिए था, जो भी है तो वो हम सच्चाई जांच करेंगे। इससे शुरू हो गया हुआ था। इस पर पुलिस पे असंतोष था क्योंकि ये एक लंबी अरसे से फ्रांस में पुलिस और जो इमिग्रेंट्स हैं, इमिग्रेंट्स की मैं जिक्र करूंगा अभी, जो माइग्रेंट वर्कर्स वहाँ है, जो कि काफ़ी वहाँ पर सिटीज़नशिप भी जो पा चुके हैं, कुछ को सिटीज़नशिप अभी तक नहीं मिली है, रिफ्यूजी स्टेटस है या तो इलीगल इमिग्रेंट्स के रूप में है। बड़े पैमाने पर वो फ्रांस में है और उनको जिस तरह से हैरस करने की तस्वीर है कि पुलिस उनको जो काम वो करते हैं, बहुत सारे डिलीवरी के काम करते हैं, उसको सड़क में दिन में एक बार दो बार पुलिस रोकती है, उसे पेपर्स मांगती है और उसके साथ बदसलूक करते हैं।
जी। रोकती है, जी।
तो ये जो तस्वीर है इसीलिए आक्रोश है। यहाँ पर जो दिख रहा है, आपने दिखा है,
तो क्या इसी का रिश्ता जो आप बता रहे हैं, इसका रिश्ता इन शहरों से भी है? यहीं पर ये लोग ज्यादा हैं?
इसमें कोई दो राय नहीं, इमिग्रेंट पॉपुलेशन शहर में है, वो गांव में है नहीं। गांव तो खैर है नहीं, पर रूरल एरियाज में है नहीं, तो उनको नौकरी वहाँ कोई देगा नहीं, काम कुछ है नहीं, काम धंधा तो वैसे भी वहाँ के रूरल एरियाज में ख़ास है नहीं।
हम्म।
तो शहरी इलाकों में इमिग्रेशन पॉप इमिग्रेंट पॉपुलेशन ज़्यादा है, इसीलिए शहरी इलाकों में ख़ास तौर से paris में, इन इलाकों में काफ़ी इसमें ज़ोर शोर से टक्कर हो रही है ऐसे इमिग्रेंट यूथ के साथ और पुलिस के बीच में ये टक्कर है।
जी।
तो ये जो है इसका वजह क्या है? लोग भूल जाते हैं कि फ्रांस सब, एक सबसे बड़ा कॉलोनियल पावर अफ्रीका में रहा है। इस मैप को आप देखें, फ्रांस एक छोटा मुल्क है, पर उसका ये ब्लू इलाका जो है, पूरा ब्लू इलाका उसके कब्जे में था, उसकी कॉलोनियल पास्ट ये है।
जी।
अल्जीरिया में बहुत बड़ी लड़ाई हुई, मुक्ति संग्राम, आज़ादी की लड़ाई, और बहुत बड़े संघर्ष के बाद अल्जीरिया में उनको सफलता मिली। वो भी मेरे ख्याल से तैंसठ, सिक्सटी थ्री वगैरह उस उस वक्त जाके फ्रांस ने स्वीकार कर लिया कि अल्जीरिया में हम हार गए और दगौल के सरकार ने उसको आत्म क्या इंडिपेंडेंस देने से मजबूर हुआ।
मजबूर करना पड़ा।
तो ये जो था अल्जीरियन इमिग्रेंट्स के एक बहुत बड़ा संख्या फ्रांस में आए। इसमें ऐसे लोग भी थे जो फ्रेंच थे, ये मत समझिएगा सिर्फ अल्जीरियंस ही आए थे, और जो अरब नस्ल के लोग ही सिर्फ आए थे कि फ्रांस में एक बड़ा सेटलर पॉपुलेशन था, जूइश पॉपुलेशन भी था, वो काफ़ी वो फ्रांस की सरकार के हाथ मिला के चल रहे थे वहाँ पर लड़ाई में, तो वो फ्रांस में उस वक्त उनको आना पड़ा। पर एक बड़ा प्रवाह माइग्रेंट लेबर की वहाँ पर नौकरी के लिए, काम के लिए वो फ्रांस में गए। और उसके साथ साथ जैसे ट्यूनिसिया है, छोटा सा इलाका है, इसमें भी है, मोरक्को से बहुत कम गए हैं, और माली, इन सब इलाकों से भी काफ़ी लोग गए हैं।
ट्यूनीसिया से भी हैं जी, मोरक्को से गए हैं। तकरीबन फ्रांस की पंद्रह फीसदी आबादी यहाँ से आई हुई बताई जाती है।
अफ्रीका, अगर अरब अफ्रीका और सब सहारन अफ्रीका को जोड़े, करीब कहा जाता है कि 15 परसेंट यहाँ से आया है।
जी।
उनकी पॉपुलेशन सेंसस में ये सब गिनती नहीं होती। उनका ये कहना है धार्मिक आइडेंटिटी हम मानते नहीं है स्टेट, इसीलिए ये सब उसमें लिस्ट में नहीं है।
जी।
पर इसमें बड़े क्या कहेंगे नोटेबल फिगर्स जो है, उस पर omar sy है, बड़ा फिल्म एक्टर है, सब सब उसको फ्रांस में जानते हैं, दुनिया में जानते हैं।
जी।
और इसके बाद kylian mbappe है, बहुत बड़ा फुटबॉल प्लेयर है।
फुटबॉल प्लेयर।
तो इन सबने भी स्टेटमेंट दिए हैं कि ये जो हो रहा है माइग्रेंट पॉपुलेशन के साथ यह गलत है। और इस पे माइग्रेंट पॉपुलेशन नहीं, इसमें second generation, third generation French of Algerian origin, Tunisian origin, मतलब अरब ओरिजिन या दूसरे फ्रैंकोफोन अफ्रीका ओरिजिन, दो तीन जनरेशन के बाद भी ये कहेंगे गेटोज में रहते हैं, जो बहुत गरीब इलाके में रहते हैं, जो ना कि साधन है, ना स्कूल से अच्छी, ना मेडिकल हेल्प मिलने की संभावना है।
जी।
तो एक आक्रोश वहाँ पर है कि इस इलाके में हम सड़ रहे हैं एक हिसाब से, और हमारी प्रगति का रास्ता नहीं है, सिर्फ हमें डिलीवरी बॉयज़ की ही नौकरी मिलती है और कुछ नहीं है।
ये गुस्सा भी उतर रहा है, ये गुस्सा भी सड़कों पर है इस समय।
इसमें सड़कों पे है, पर एक डीप सीटेड क्या कहेंगे नस्लवाद फ्रांस में है, जो वो मुकाबला करना नहीं चाहते हैं कि वहाँ पर पुलिस ख़ास तौर से रेसिस्ट जो है उसका नज़रिया है। ज़्यादातर पुलिस में फ्रांसीसी नस्ल के ही हैं।
और इसीलिए शायद जो दो यूनियन हैं पुलिस की, उन्होंने पत्र भी लिखा फ्रांस की सरकार को कि हम और ज़्यादा कड़े कदम उठाएंगे और हमें और ज़्यादा शक्ति चाहिए, और काफ़ी अभद्र भाषा का इस्तेमाल उन्होंने इन तमाम लोगों के लिए किया।
सरकार को धमकी दिया कि हम अब इसको टक्कर जो हो रहा है हमारे साथ, हम इसको देख लेंगे।
हम्म।
तो सरकार की जो उस पर नियंत्रण था, उनको डायरेक्शन जो जो दिया गया था, वो कहा कि इसको हम नहीं मानते, हम इसको ठीक कर देंगे डंडे के बल से। ये उनका साफ स्टेटमेंट का नतीजा।
तो धर्म की बजाय ये नस्ल की लड़ाई दिखाई देती है,
बिल्कुल नस्लवाद की लड़ाई है। फ्रांस में धर्म की बात कोई नहीं करता, क्योंकि वो मान के चलते स्टेट जो है, राष्ट्र जो है, वो सेक्युलर स्टेट है और वहाँ पर हार्ड सेक्युलरिज्म है।
सेकुलर है, धर्मनिरपेक्ष,
वो आइडेंटिटी को तो आपका सेंसस में भी नहीं गिनते। तो उनकी सबकी आइडेंटिटी क्या है, वो सिर्फ है कि माइग्रेंट है या फ्रांसीसी नस्ल के हैं, और इसीलिए इसको एक रेस विभाजन के अलावा और कोई नज़रिए से फ्रांस में कोई नहीं देखता, यूरोप में कोई नहीं देख रहा है।
लेकिन भारत में लोग देख रहे हैं,
सिर्फ हमारे यहाँ, मैं तो एकदम चकित हो गया ये आपके वाक्यों से सुन के, आज नहीं एक दिन पहले जब आप कर रहे थे कि सोशल मीडिया में इसको एक आ, क्या कहेंगे धार्मिक कलर देने की कोशिश हो रही है, क्योंकि यूरोप में, वेस्टर्न दुनिया में इसको पूरी तरह से एक नस्लवाद की दृष्टि से देखा जा रहा है। माइग्रेंट लेबर्स बहुत ज़्यादा आ गए हैं, ये आक्रोश है फ्रांसीसी जिसको कहेंगे वाइट पॉपुलेशन की, नस्ल की पॉपुलेशन की, ये उनका आक्रोश है, इसीलिए उनको और भी तेज़ी से दमन करना चाहिए, ये उनको कहना है। और जिसमें एक पुलिस भी उसमें शामिल दिखाई दे रहा है।
आ, शामिल दिखाई दे रहे।
पर वहाँ पर मेलेंशॉन जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट भी रहे हैं, उन्हें बड़े कड़े शब्द कड़े शब्दों में निंदा किया है पुलिस की जो स्टेप्स ली जा रही है और जिस तरह से वायलेंस उन पर किया जा रहा है। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है नौकरी क्यों नहीं है, कि सुविधाएं क्यों नहीं है, और ये सोशल इश्यूज जो है उन्होंने इस पर फोकस किया है।
हम्म जी,
पर हकीकत है इस वक्त जो है एक नस्लवाद का क्या कहेंगे लहर फ्रांस में चल रहा है, और उसके ज़रिए जो हमारे सामने जो दृश्य है दोनों तरह से इसी दृष्टिकोण से देखा जा रहा
ये डराना, ये डराने वाले हैं और निश्चित तौर पे इसमें एक शांति का रास्ता निकलना ज़रूरी है और हम उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले कुछ दिनों में कोई राह निकलेगी। फिलहाल जी
है। देखते हैं आगे क्या होता है।
जी शुक्रिया। दोस्तों, एक बात साफ है कि चाहे मसला फ़िलिस्तीन पर इज़राइल के हमले का हो या फिर फ्रांस में जिस तरह से हिंसा का दौर चला जो अब धीरे-धीरे कुछ कम हो रहा है, लेकिन जो बुनियादी मुद्दे हैं कि हम इस पूरे दौर को देखें कैसे, क्या इसमें भी हम नफरत के एजेंडे और नफरत के चश्मे के साथ देखेंगे इन तमाम अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को, या फिर जमीन पर जो नस्लवाद फैला है उसके खात्मे की दिशा में बढ़ेंगे। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।